दोस्तों क्या आपको पता है भारत के गरीब किसान ने एक अद्बुत खोज कर दी है तो वीडियो को भीना स्किप किये अंतक देखें एक किसान जो पुरुवी भारत में रहता है उसने इस अद्बुत ये पिले रंग के कचुए की खोज की और उसे गवर्मेंट को सही सलामत सौप दिया वह किसान उडिसा के वाला सोर जिले के छोटी से गाओं सुजानपूर का रहने वाला है वह खेत में काम कर रहा था तभी उसने इस पिले रंग के कचुए को देखा उसकिसान का नाम वासुदेव मापातरे आप वीडियो में देख सकते हैं ये पिले रंग का कचुए वाकई में सुन्दर और अद्विती है हेलो दोस्तो हमारे चैनल एवाओ जीनिवर्स में आपका स्वागत है तो आज हम आपके लिए लाए हैं कचुए के वारे में कुछ अन्सुनी बाते तो चलिए सुरू करते हैं टर्टल यानि कचुवा पिछले 15 क्रोड वर्सों से भी अधिक समय से प्रितिवी पर रहन हैं ये साप मगरमच्छ और पसुपक्षियों से भी पहले प्रितिवी पर उत्पन हुए थे लेनासोर के समय समय के बाद इस प्रितिवी पर कच्छोव की उत्पति हुई थी इनकी लगबग 300 से ज्यादे प्रजातिया प्रितिवी पर मोगूद हैं लेकिन बहुत सी प्रजातिया मिलिप्त होने की कगार पर है कच्छोय जहरीले नहीं होते हैं इनके काटने से सरीर में किसी परकार का जैर नहीं फैलता है। क्या आप जानते हैं, कचुओ का रंघ करमी में हलका तथा ठंड में गैरा होता है। अरथात, कचुओ जितने गैरे रंग के होते हैं, ये उतने थंड रहते हैं। रोमन मिलिटरी कच्छों से प्रबावित होकर उनसे कतार बनाना तथा, अपने सरीर के उपर डाल रखकर खुद को बचाना सिखा। कच्छों के मुँँ में दांत नहीं होती है, एक तीखी प्लेट नुमा हड़ी होती है जो भोजन चबाने के काम आती है। कच्छों को अपने सेल में जाने से पहले अपने फेपड़े को खाली करना पड़ता है। आपने जुरासिक पार्क मूवी देखी होगी, उनमें जो डाइनासोर की आवाज आती है वो डाइनासोर की नहीं बलकि कच्छों की आवाज है, जिसे डब करके दिखाया गया है। 1968 में UAE का पहला यान चांद का चेकर लगा कर वापस आया था, उनके साथ एक कच्छुआ भी गया था, हैरान कर देने वाली बात है कि चांद से आने के बाद कच्छुए की वजन में 10% की कमी आ गई थी। अंडे देने से पहले मिटी कोड़ते हैं और एक बार में 1 से 30 अंडे दे सकते हैं, लेकिन अंडों से बच्चे निकलने में 3 से 4 महीनों का वक्त लग जाता है। क्या आप जानते हैं कच्छुए के दिमाग को उसके सरीर से अलग कर दिया जाए तो भी वो 6 महने से अधिक जिवित रह सकता है। कच्छुए की कवच 60 हड्डियों से मिलकर बनी होती है। अंटार्क्टिका को छोड़ सभी मादियूपो पर ये पाय जाते हैं। दोस्तो हौक बिल नाम का कच्छुआ सिर्फ जहरीले जिवों को खाता है। कुछ दियूपो पर विसालकाए कच्छुए पाय जाते हैं जिनने जैन टॉर्टिल कहा जाता है। इनके उच्छाई 6 पीट और चोड़ाई 4-5 पीट हो सकती है। कच्छुए की रप्तार 1.6 किल हारी और मांसाहारी दोनों होते हैं लेकिन जाड़े तरसा कहारी ही होते हैं वे अपना जीवन फल फुल पत्तियों पर निर्वर करते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, so don't forget to like, share and subscribe. Thank you. Keep watching.